ओम शांति। शरीर का नाम जय सिंह भाई। मैं जून 2010 में ज्ञान में आया और उसी वर्ष मुझे इंजीनियरिंग कॉन्फ्रेंस में मधुबन जाने का मौका मिला। तो वहाँ जाने के बाद मुझे ये महसूस हुआ कि जो शरीर का नाम लेकर के हम चलते हैं वो तो विनाशी है, लेकिन असली जो यहाँ हमें बताया गया वो आत्मा है। तो उस हिसाब से मैं मतलब अपने को परिवर्तन करते गए। जिस तरह से यहाँ दीदियों ने हमें कुछ अपने खान पान रहन सहन की चीज़ें बताई गई, तो उस हिसाब से हम चल रहे हैं। और 2011 में मैं रिटायर हो गया। रिटायर होने के बाद मुझे सेवा में, मधुबन सेवा में जाने का मौका मिला। तो वहाँ मुझे परमात्मा ने हर वक्त, यानी कि जब हमारा ये जनवरी मास होता है तो जनवरी मास में एक महीने की सेवा का मौका 2013 से लेके 2020 तक मिलता रहा कंटिन्यू। तो उसमें मैंने ज़्यादातर सेवाएँ लिटरेचर और अपने इसमें की हैं, जिसको कहते हैं अपना कॉन्फ्रेंस ऑफिसेज में। तो कहने का मतलब यह है कि जब हम अपने को परिवर्तन कर लेते हैं तो हमें कुछ दिक्कतें ज़रूर आती हैं समाज में, लेकिन अगर हमारा निश्चय, दृढ़ निश्चय रहता है तो हमें उन, हम उन चीज़ों को भी परमात्मा हमें उसमें मदद करते हैं और हर तरह से मदद करते हैं। क्योंकि मैंने देखा है कि अभी रिसेंटली मेरा एक एक्सीडेंट हुआ है और उस दिन 2000 यानी दो दस फरवरी को मैं यहीं दीदी के पास से गया और उसके बाद 15 मिनट के बाद एक बाइक का मेरा ट्रक के साथ एक्सीडेंट हो गया। तो उस एक्सीडेंट में हम दोनों थे, मैं और मेरी युगल। लेकिन युगल जो है वो बिल्कुल उन सेफ रह गए और मैं उस ट्रक के साथ लगा और मुझे काफ़ी मतलब जिसको कहते हैं कि इंजोर हुआ, मैं पाँव में 3-4 फ्रैक्चर हो गए। तो उसके बाद फिर मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मुझे परमात्मा ने बचा लिया। बचाने की नौबत इस इस हिसाब से मैं कह रहा हूँ क्योंकि जिस हिसाब से मेरी बाइक का एक्सीडेंट हुआ और वो बिल्कुल टोटल ब्रस्ट हो गई और मैं मतलब एक साइड पाँव की साइड से समझो एक साइड मेरी पूरी बच गई, शरीर सिर भी ठीक रह गया। तो उसके बाद एक्सीडेंट के बाद हम हमें जैसे भी लोगों ने या थोड़ी मदद करके जो जो भी भाई निमित्त बने जोनल हॉस्पिटल मंडी में गए और वहाँ जब फर्स्ट एड लिया उसके बाद जो कार्रवाई रहती है उस हिसाब से पुलिस वाले वहाँ आए, पुलिस वाले सब कुछ पूछने लगे कि क्या क्या हुआ, कैसे हुआ और आप उसके बारे में क्या करना चाहते हैं। मैंने कहा भाई मैं कुछ नहीं करना चाहता, ये मेरा कुछ हिसाब किताब था वो चुकतू हो गया है, अब मुझे किसी के बारे में कुछ नहीं करना है। फिर भी उन्होंने फो, मुझे फोर्स किया कि कहते आप उसका नाम पता बताओ जिस ड्राइवर का था। लेकिन मैंने कहा भाई नहीं, मुझे ना उसका मालूम है ना मैंने उसको सिंपल यही कहा कि भाई मैं बच गया हूँ, आप निश्चिंत रहो। और उसके बाद वो लोग भी काफ़ी इम्प्रेस हुए, पुलिस वाले इंस्पेक्टर जो आए हुए थे, उन्होंने कहा यार हम ऐसा तो बहुत कम देखते हैं कि कोई ये कहे कि नहीं जी मेरे को कुछ करना नहीं है। फिर वो इसी हिसाब से इतने इम्प्रेस हुए कि मुझे घर लेके छोड़ गए। हालांकि मेरे यहाँ नीचे को पौड़ियाँ थी, पौड़ियों में उन्होंने बोला हम आपको उठा करके ले जाएंगे घर तक। तो इस तरह से हमने ये जाना है कि जब हम परमात्मा के साथ जुड़ते हैं तो परमात्मा बच्चों का हर जगह मदद करता है। आप किसी भी सेक्टर में जाइए, कहीं भी जाइए, बशर्त है कि हमारे जो है शुद्ध संकल्प चाहिए। और मैं सभी भाई बहनों को यही कहना चाहता हूँ कि जो जो भी हम दुनियादारी में थे, जैसे हम भी दोनों युगल हैं, आप पवित्र रहते हैं दोनों, जिस तरह से मैंने बताई है, हम दोनों इकट्ठे ही माउंट आबू गए हैं, ज्ञान भी हमने इकट्ठे ही लिया है। और मैं दूसरे भाई बहनों को यही एक संदेश देना चाहता हूँ कि दुनियादारी में जो लोग फंसे हुए हैं उनको अगर यहाँ आते हैं तो हमें अपने और परमात्मा की यथार्थ ज्ञान का पता चलता है। क्योंकि आज की डेट में जो पीछे हम भक्ति मार्ग में करते आए, हम भी करते थे, पूजा करते थे, मंदिरों में जाते थे, इधर उधर कहीं भी मतलब सब जगह जाते थे, लेकिन धीरे धीरे परमात्मा ने हमें ये सब कुछ छुड़ा के एक अपने आप में एक निश्चय कर दिया कि परमात्मा जो है वो निराकार है और उसका ज्ञान हमें सिर्फ brahmakumaris में ही मिल सकता है, बाकी कहीं दूसरी जगह में नहीं मिल सकता। और ओम शांति, मैं यही कहना चाहता हूँ।